राम राम, जय माता दी। आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम ठीक जैसे कि आपको हमारे ठीक पीछे दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर हम अगर बात करें कल से अभी जो ये नया सेशन सर्दियों वाला शुरू हुआ है बर्फ़बारी का, तो हम बात करें अगर machail bhawan की, तो यहाँ पर लगभग कल से अभी तक ढाई फुट, जी हाँ बिल्कुल एग्जैक्ट ढाई फुट बर्फ़ पड़ चुकी है। तो हमने सोचा कि हमारे जितने भी माता रानी के प्रिय भगत हैं, आप सभी को एक बार हम माता रानी के भवन के दर्शन करवाएं। जी हाँ, आप ठीक लाइव तस्वीरों में देख पा रहे होंगे कि भवन में कितनी सारी बर्फ़ पड़ी हुई है। ये देखिए, तो हमारे ठीक पीछे आपको माता रानी का सुंदर भवन नज़र आ रहा होगा। तो हमने सोचा कि अपने सभी माता के भक्तों को भवन के दीदार करा दें और सभी तक ये जानकारी भी पहुंचा दें कि अभी कल से लेकर आज तक यहाँ पर अगर हम भवन की बात करें, machail की अगर हम बात करें, machail के आसपास की जगह की अगर हम बात करें, तो कुल मिलाकर ढाई फुट बर्फ़ जो है यहाँ पर रिकॉर्ड की गई, यहाँ पर दर्ज हो चुकी है। तो हमारे जितने भी श्रोता, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। हम अभी अपने कैमरामैन के साथ यहाँ पर भवन पर आए तो हमने सोचा कि आप सभी के लिए जो आज की ताज़ा जानकारी है, लेटेस्ट जानकारी आप तक साझा करें, शेयर करें, ताकि आप सभी को chandi Mata के जो भवन के जो दीदार हैं वो हो सकें। आपको ठीक दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर काफ़ी मात्रा में बर्फ़ जो है वो गिर चुकी है भवन में। हम आपको भवन और भवन के आसपास की जगह को भी दिखाने की कोशिश करेंगे। हालांकि साइडों में जाना उतना ठीक नहीं लग रहा है क्योंकि भवन के पीछे और बाएं दाएं साइड अगर आप ठीक हमारे कैमरे में देख पा रहे हैं कि ये आपको जो बिल्डिंग है उनके छत पे भी नज़र आ रहा है कि कितनी कितनी बर्फ़बारी यहाँ पर हो चुकी है। जी हाँ बिल्कुल, ये देखिए, लगभग अगर हम इस साल 2024 की अगर बात करें, जनवरी से जब से बर्फ़ स्टार्ट हुई तो नई पुरानी सारी मिलाकर अभी तो कुछ बर्फ़ पिघल भी गई है, कुछ जो अभी यहाँ पर जमा है, तो कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो अभी लगभग इस साल सात से आठ फुट टोटल बर्फ़ यहाँ पर पड़ चुकी है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि अभी भी आठ फुट यहाँ पर जमा है, अभी कल से जो बर्फ़बारी है वो कुल मिलाकर अब तक ढाई फुट, जी हाँ बिल्कुल ढाई फुट जो है वो जमा हो चुकी है।
तो हमने सोचा कि हमारे जितने भी माता रानी के प्यारे प्यारे भगत हैं और भी जो लोग जो आज तक इस machail के पावन धरती पर नहीं आए हैं, माता रानी के दर्शनों के लिए नहीं आए हैं, आप सभी को हम एक बार फिर से माता रानी के भव्य दर्शन करवा सकें। तो ये आप ठीक हमारे कैमरे में, जी हाँ बिल्कुल हमारे कैमरे में आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कितनी ज़्यादा बर्फ़बारी हुई है। शिवजी पहाड़ तो अभी भी दिखाई नहीं दे रहा है। हमने आपने कल के वीडियो में भी आपको दिखाया था कि बादल हैं उस साइड, और जानकारी ताज़ा ये है कि machail माता के भवन में एक बार फिर से बर्फ़बारी फिर से शुरू हो गई थी। कल से ऐसे बर्फ़बारी शुरू हुई थी। हम आपको बार बार बता रहे हैं कि ढाई फुट जो बर्फ़ है यहाँ पर दर्ज हो चुकी है, रिकॉर्ड हो चुकी है। उसके बाद फिर से आज एक बार फिर से अभी बर्फ़बारी फिर से शुरू हो चुकी है। जैसे कि मौसम विभाग ने एडवाइजरी जारी की थी कि आने वाले तीन मार्च तक जो पहाड़ी क्षेत्र हैं कहीं कहीं ज़्यादा भारी बर्फ़बारी होने का इम्कान है। तो यहाँ पर ठीक वैसे ही मौसम विभाग जो jammu&Kashmir ने बताया था उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि machail में, machail matabhawan में अगर हम machail के आसपास की जगह की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अब तक ढाई फुट बर्फ़ जमा हो चुकी है। तो आगे भी हम आपको जानकारी देते रहे, रहेंगे। तब तक आप माता रानी का जो भवन है उसके दर्शन करते रहिए और भी ताज़ा जानकारी के लिए, लेटेस्ट जानकारी के लिए आप हमें शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। धन्यवाद। जय माता दी।